जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लुओ फेंग नाइन यूनिवर्स केओस टॉमस्टोन के अंदर आ चुका था और यहाँ पर उसे बनी हुई सिक्स कार्विंग्स में से थ्री कार्विंग्स समझ आ जाती हैं। पर अगर उसे इन टेक्निक्स को मास्टर करते हुए इमोर्टल लेवल तक पहुंचना है तो उसे स्काई ब्रिज के टेस्ट को क्लियर करना होगा, जिसे करने के लिए जैसे ही लुओ फेंग गया था तो उसका सामना होता है अपने ही अपग्रेडेड वर्जन से, जिसको केओस टॉमस्टोन की अच्छी नॉलेज है और वो उसी की टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए लुओ फेंग को इस फाइट में हरा देता है। साथ ही हमें यह भी देखने को मिलता है कि एक बहुत ही पावरफुल और अननोन पर्सन लुओ फेंग में इंटरेस्टेड है, क्योंकि लुओ फेंग और उसकी पावर्स एक जैसी हैं। अब आगे ये एपिसोड भी स्टार्ट होता है बिल्कुल उसी सीन से जहां पर लुओ फेंग अपने अपग्रेडेड पर्सन से हार जाने के बाद लॉबी में बैठा हुआ था, जहां पर बाकी सभी जीनियसेस भी अपने अपने टॉमस्टोन से नॉलेज हासिल करने के बाद यहां पर आकर इकट्ठा हो रहे थे। लुओ फेंग यहां पर बैठा अपने ओपोनेंट की टेक्निक्स के बारे में सोचता हुआ कहता है, वो अपने ओरिजिन लॉ को अटैक में कंबाइन कर सकता है, जिससे मुझे ये तो क्लियर हो गया है कि वो केओस टॉमस्टोन को बहुत अच्छे से समझता है। हालांकि उसके साथ फाइट करने से मुझे काफी ज्यादा एक्सपीरियंस और नॉलेज मिली है, लेकिन मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं इतनी आसानी से हार जाऊंगा। लुओ फेंग की ये बातें सुनते हुए बबाता उससे कहती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, इस टेस्ट में फर्स्ट टाइम ऑलमोस्ट सभी वॉरियर्स का फेलियर रेट 99.91% है, तो तुम्हें इसे लेकर परेशान होने की जरूरत नहीं है। तुम सभी जीनियस इसमें से सिर्फ बोलन ही इस टेस्ट को पास कर पाया है। अभी इससे पहले कि बबाता उसे कुछ और कहती तभी लाइट वुका वहां पर आते हुए कहती है, लुओ फेंग क्या तुमने सुना? ये कहते हुए वो लुओ फेंग के पास आकर बैठ जाती है और कहती है, रोंगजुन ने फर्स्ट लेवल को पास कर लिया है। जिस पर लुओ फेंग कहता है, ऐसा लगता है कि वो पहले से ज्यादा स्ट्रॉन्गर हो गया है, पता नहीं कैसे पर फैंटम जेलास ने भी उनकी इस कन्वर्सेशन को सुन लिया था, इसलिए वो भी उनके पास आते हुए कहता है, मैं जानता हूँ और युआन चैन यूनिवर्स के एम्परर ने रोंगजुन को अपने डिसाइपल के तौर पर भी चूज कर लिया है, जो सुनकर लुओ फेंग और लाइट वुका हैरान हो गए थे। तभी वहां पर लोंगजुन फ्लाई करता हुआ आता और कहता है, क्या वाकई ही यूनिवर्स एम्परर तो यूनिवर्स का लीडर है, जहां पर सभी यूनिवर्स मास्टर्स हैं, जबकि उनमें युआन चैन यूनिवर्स का एम्परर सबसे एक्सपीरियंस्ड है। उसने रोंगजुन को सिलेक्ट किया है, जिसका मतलब है कि उसके अंदर बहुत हिडन पोटेंशियल है। लोंगजुन की ये बात सुनकर वहां पर मौजूद सभी लोग कुछ पल के लिए शांत हो गए थे। तभी फैंटम जेलास भी कहता है, वो वाकई कियानवू यूनिवर्स का पोटेंशियल जीनियस है। मीनवाइल कुछ निचले दर्जे के प्लैनेट्स और लो क्लास ह्यूमंस के साथ उसे कंपेयर नहीं किया जा सकता। ये बात वो लुओ फेंग को देखते हुए बोल रहा था, जिस पर लुओ फेंग को भी काफी गुस्सा आने लगता है। तभी लाइट वुका उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहती है, लुओ फेंग इसकी बातों पर ध्यान मत दो। लाइट वुका ये बात लुओ फेंग को तो काफी लाइटली कहती है, पर फिर जैसे वो फैंटम जलास की तरफ देखती है तो वो काफी सीरियस लुक दे रही थी, यानी कि उसे भी फैंटम जलास की ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई, पर उसे इसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, वो आराम से वहां से चला गया था। अब उसके चले जाने के बाद लाइट वुका लुओ फेंग से कहती है, मेरी रोंगजुन के साथ एक अपॉइंटमेंट मीटिंग है, कोइंसिडेंटली।
हम उससे काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। ये बताते हुए उसे वहाँ दूर रोंगजुन खड़ा हुआ नजर आता है तो वो उसे अपने हाथ से इशारा करते हुए उसे वहीं पर रुकने को कहती है और फिर यहाँ से उठकर उसके पास जाने लगी थी। रोंगजुन ने भी लाइट वुका को देख लिया था, इसीलिए वो भी उसकी तरफ आगे बढ़ने लगता है, पर तभी उसके रास्ते में काफी सारे वॉरियर्स आते हुए उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने लगते हैं। लोंगजुन और लाइट वुका दोनों ही रोंगजुन की तरफ आगे बढ़ रहे थे, पर लुओ फेंग उनके पीछे नहीं आता, जो देखकर लाइट वुका चलते हुए इशारा करके लुओ फेंग को अपने साथ आने को कहती है, पर वो उनके साथ ना जाकर अपनी ट्रेनिंग करने के लिए चला गया था। जहाँ पर हम देखते हैं कि वो एक टावर के अंदर बैठा अपनी डोमेन को रिलीज करके उसके अंदर कल्टीवेशन कर रहा होता है और साथ ही साथ उसने अपने स्काई ब्रिज टेस्ट में अपने ओपोनेंट से जो कुछ भी सीखा था उसे इंप्लीमेंट करते हुए अपनी टेक्निक्स को इन्हेंस करने की कोशिश करता है, जिसमें हम देखते हैं कि वो अपनी इल्यूजन स्वॉर्ड फॉर्म्स को कंबाइन करते हुए स्काई पियर्सिंग फॉर्म की एक बड़ी स्वॉर्ड को बनाने की कोशिश करता है, पर वो इसमें नाकामयाब हो गया था, जिसकी वजह से उसे काफी बड़ा झटका भी लगता है। इसीलिए वो कहता है कि मैंने क्लियरली देखा था उसने इसी तरह अटैक किया था, जबकि मैं ऐसा नहीं कर पा रहा। इसका मतलब तो यही है कि सिर्फ सामने वाले को ऑब्जर्व करके हम अपनी एबिलिटीज को इन्हेंस नहीं कर सकते। अब मुझे केओस टॉमस्टोन को समझने से पहले स्काई ब्रिज का ब्रेक थ्रू करने का कोई ना कोई तरीका ढूंढना होगा। लुओ फेंग अभी इसके बारे में सीरियस होते हुए सोच रहा होता है कि तभी उसके रजिस्ट्री डिवाइस पर किसी का ईमेल आता है, जिसे जब लुओ फेंग पढ़ता है तो उसके अंदर लिखा हुआ था, लुओ फेंग तुम अपने गॉडली डिसेंडेंट आर्मामेंट को बहुत हार्शली इस्तेमाल करते हो और अब क्योंकि तुम नाइन यूनिवर्स केओस टॉमस्टोन को समझने की बिगिनिंग में हो तो मैं तुम्हें सजेस्ट करूंगा कि तुम ब्लड फ्लो टेक्निक को बाय करो, इससे तुम अपनी फाउंडेशन को तेज कर सकोगे। ये ईमेल पढ़ने के बाद जैसे लुओ फेंग उस ईमेल भेजने वाले का नेम देखता है तो वहां पर अननोन लिखा हुआ था, जो देखकर वो भी परेशान होते हुए कहता है, आखिर ये ईमेल किसने सेंड किया होगा। लुओ फेंग अभी इसी कश्मकश में होता है कि तभी वो आता वहां पर आते हुए अपना चश्मा लगाकर उस ईमेल को देखते हुए कहती है, जिसने भी ये ईमेल भेजा है उसके पास स्काई ब्रिज की सिचुएशन देखने की ऑथोराइजेशन है, यानी कि वो जरूर बहुत ग्रेट एबिलिटीज के साथ इमोर्टल लेवल पर होगा, या फिर हो सकता है कि वो कोई टाइटल मार्शल हो या ड्यूक हो। जिस पर लुओ फेंग कहता है, कहा जाता है कि वनरेबल मास्टर जियो जिया ने केओस सिटी को छोड़ दिया था, पर उन्होंने अपनी डिसाइबल क्वीन लोंग यू को बिगिनर्स को मॉनिटर करने के लिए भेजा था, तो हो सकता है कि ये ईमेल क्वीन लोंग यू ने ही हमें भेजा हो। पर फिर वो हैरानी के साथ कहता है, हाउएवर यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ब्रेक थ्रू किया है, पर वो मुझ पर अटेंशन क्यों दे रही हैं? तभी वाता उसे कहती है कि इसके अलावा भी एक और पॉसिबिलिटी है, केओस सिटी के फ्लोज डिवाइडेड हैं और जो केओस टॉमस्टोन तुमने चूज किया है उसके अकॉर्डिंग उस केओस टॉमस्टोन का मास्टर अपने फ्लो के अकॉर्डिंग ही न्यू डिसाइबल्स को चूज करेगा। तो ऐसा लगता है कि नाइन यूनिवर्स फ्लो का मास्टर तुम्हें टेस्ट कर रहा है। जिस पर फैंग को कुछ बात समझ नहीं आती तो वह कहता है, नाइन यूनिवर्स फ्लो का मास्टर वो कौन है? तो वो बात उसे कहती है कि तुम्हारे लिए वो नाइन यूनिवर्स फ्लो के एल्डर से भी बेहतर है। और फिर वो उन दोनों पर्सन्स को लुओ फेंग के सामने लाते हुए उनका नेम बताती है, किंग हेवू और किंग जेनयान। अगर तुम उनके डिसाइपल बन जाते हो तो तुम बहुत ही ज़्यादा लकी होगे। और क्या तुम्हें पता है ब्लड फ्लो सीक्रेट टेक्निक का क्रिएटर लियान लुओ, कहा जाता है कि वो भी इनकी गाइडेंस के अंदर ग्रो हुआ था। बबाता की ये सारी बात सुनने और समझने के बाद लुओ फैंग अपना दिमाग दौड़ाते हुए कहता है, तो फिर ये ईमेल भेजने वाला सीनियर लियान लुओ हो सकता है। जिस पर बबाता नाम में सर हिलाते हुए कहती है, ये पॉसिबल नहीं। लियान लुओ वर्चुअल यूनिवर्स कंपनी में जीनियस बैटल में फर्स्ट आने के बाद ज्वाइन हुआ था और वो हंड्रेड थाउजेंड ईयर्स से पहले ही ब्रेक थ्रू करके इमोर्टल लेवल पर पहुंच चुका था। बट अनफॉर्चुनेटली बहुत ही जल्द वो एक हादसे में अपनी जान गंवा बैठा। ये इस केओस सिटी में होने वाले हंड्रेड मिलियन ईयर्स पहले का इवेंट था। वो भला ये ईमेल कैसे भेज सकते हैं? सीनियर लियान लुओ के बारे में ये जानकर लुओ फैंग काफी हैरान हो जाता है। तभी वो बाता ब्लड फ्लो टेक्निक को निकालते हुए लुओ फैंग से कहती है, इसे एक जीनियस ने बनाया था, जिसका मतलब तो क्लियरली यही है कि ये तुम्हारे लिए बहुत यूजफुल है, जाओ जाकर इस टेक्निक को हासिल कर लो। अब लुओ फैंग को ये तो मालूम हो जाता है कि ये टेक्निक उसके लिए बहुत यूजफुल है, पर उसे ये नहीं पता था कि इसे कैसे हासिल करना है। तो वो बाता से पूछता है। वो बाता कहती है, बहुत ही आसान है, वर्चुअल कंपनी के पास जाओ और अपने पॉइंट्स के बदले में इसे एक्सचेंज कर लो, और ये सिर्फ 800 पॉइंट्स की है, है ना बजट फ्रेंडली? बबाता ये सब कुछ बहुत खुश होते हुए लुओ फैंग को बता रही थी, जबकि लुओ फैंग उससे कहता है, क्या तुम भूल गई, मैंने पहले अपने मूशा क्लैन क्लोन के लिए सेवन गोस्ट शैडो टेक्निक और एब्सोल्यूट स्काई शील्ड और गोल्डन शैडो स्वॉर्ड टेक्निक्स को बाय किया था, और इन्हीं में मेरे सारे के सारे पॉइंट्स खत्म हो गए थे। लुओ फैंग के सारे के सारे पॉइंट बैलेंस को जीरो हुआ देखकर पहले तो बबाता काफी ज्यादा कंफ्यूज्ड और शॉक हो जाती है, पर फिर वो उस पर गुस्सा करते हुए कहती है, तुम्हें किसने कहा था अपने सारे पॉइंट्स को इतनी जल्दी खत्म कर देना? जिस पर फैंग भी अपना सर खुजाते हुए कहता है, तुम्ही ने तो कहा था। उसकी ये बात सुनकर तो बबाता का दिमाग पूरी तरह से खराब हो जाता है और वो गुस्से में लुओ फैंग को एक जोरदार पंच मारते हुए कहती है, तुम। बबाता का ये रूप देखकर लुओ फैंग बहुत ज्यादा डर गया था, पर वो पंच उसके माथे के पास लाकर सिर्फ उसके माथे पर पिंच करती है, जिससे फैंग को थोड़ा सा हर्ट होता है तो वो अपना माथा खुजाने लगा था, जबकि बबाता उससे मुंह फेरते हुए कहती है, हालांकि मैंने तुम्हारे लिए ऑल्टरनेटिव सोचा हुआ था, पर अब क्योंकि तुम मुझे इसके लिए ब्लेम कर रहे हो तो अब मैं तुम्हारी हेल्प नहीं करूंगी। ये बोलकर वो वहां से जाने लगी थी तो लुओ फैंग भी उसके पीछे पीछे जाते हुए कहता है, अरे रुको रुको बबाता। साथ ही वो उसे हाथ जोड़ के माफी मांगने लगता है कि मैं तुम्हें ब्लेम नहीं कर रहा था। पर हम देखते हैं कि बबाता तो असल में लुओ फैंग के मजे ले रही थी, इसीलिए वो हंसते हुए उससे कहती है, अच्छा चलो ठीक है, अब मैं तुम्हें और टीज नहीं करूंगी। क्या तुम्हें पता है जब जीनियसेस यहाँ पर ट्रेनिंग करते हुए अपनी नॉलेज को बढ़ाते हैं और उन्हें जितना भी एक्सपीरियंस मिलता है वो इसके बारे में यहाँ पर नोट्स लिखते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि ब्लड फ्लो टेक्निक के क्रिएटर ने भी यहीं से ट्रेनिंग हासिल की थी, जिसका मतलब है कि हो सकता है कि उसने अपना एक्सपीरियंस यहाँ दीवारों पर लिखकर शेयर किया हो। इसीलिए अब हम देखते हैं कि लुओ फैंग और बबाता अलग अलग जगहों पर जाकर वहाँ दीवारों पर लिखी हुई सारी की सारी वर्डिंग्स को स्कैन करके अपने पास सेव करने लगते हैं और वो उस जगह पर भी जाते हैं जहाँ पर सीनियर लियान लुओ ने ट्रेनिंग की थी। वहां पर जाने पर उन्हें अपने आसपास दीवारों पर काफी कुछ लिखा हुआ नजर आता है। बबाता वहां पर लिखी हुई वर्डिंग को देखते हुए लुओ फैंग को बताती है, ये तो वाकई लुओ लियान के हाथों से बनाई हुई कार्विंग्स हैं। इसी के साथ वो वहां पर मौजूद सारे के सारे वर्ड्स को इकट्ठा करते हुए लुओ फैंग के सामने प्रेजेंट करती है। और फिर जब लुओ फैंग उस एंशिएंट लैंग्वेज को ट्रांसलेट करते हुए अपनी लैंग्वेज में पढ़ता है तो उसमें लिखा हुआ था, मैं लुओ लियान यहाँ पर तीन हजार साल ट्रेनिंग करने के बाद finally nine universe chaos tombstone की फर्स्ट थ्री पेंटिंग्स को समझ चुका हूँ और अब मैंने ब्लड फ्लो टेक्निक को क्रिएट किया है और अब आखिरी तीन पेंटिंग्स पर ट्रेनिंग करते हुए मैं काफी कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ रहा हूँ। अपने इस एक्सपीरियंस से मैं ये बता सकता हूँ कि मैं बहुत ही जल्द इमोर्टल लेवल पर पहुंच जाऊंगा। सीनियर लियान लुओ की लिखी हुई ये बातें सुनकर वो बाता भी लुओ फेंग से कहती है उन्होंने यंग एज में सक्सेस हासिल की थी और उनका ये कॉन्फिडेंस समझ में भी आता है, पर अभी भी लुओ फेंग को वो नहीं मिला था जो उसे चाहिए था, इसीलिए वो कहता है पर मैं ब्लड फ्लो टेक्निक की ट्रेनिंग कैसे करूंगा, हमारे पास तो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन ही नहीं है। क्या सीनियर लियान लुओ ने उस टेक्निक के बारे में यहाँ पर कुछ लिखा है या फिर वो सिर्फ शो ऑफ कर रहे हैं? पर अगर देखा जाए तो उन्होंने पहली तीन पेंटिंग्स को समझने में तीस हजार साल लगा दिए, जिसे ये पता चलता है कि वो बहुत ही पेशेंट थे। ये कहते हुए फैंग कुछ सोचने लगता है और फिर कहता है, बबाता क्या तुम यहाँ पर कुछ और कार्विंग्स रिकॉर्ड्स को ढूंढ सकती हो, वो भी सीनियर लियान लुओ की राइटिंग्स में? जिस पर बबाता भी उसे अपने हाथ से कहती है हाँ क्यों नहीं। और फिर वो सीनियर लियान लुओ की राइटिंग्स में वहाँ पर बनी हुई सारी की सारी कार्विंग्स को ढूंढ लाती है, जिसे वो तरतीब वाइज लुओ फेंग के आसपास लाते हुए कहती है मैंने मल्टीपल टाइम्स स्कैन किया है और जितने भी नोट्स मुझे मिले हैं वो सब मिलाकर उस टेक्निक के 72% के अराउंड बनते हैं। अब हम देखते हैं कि फेंग उन सभी कार्विंग्स को देखते हुए अपने मन में कुछ सोचने लगता है और आंखें बंद करके ध्यान लगाने लगा था। अब इससे पहले कि हमें मालूम हो पाता कि क्या लुओ फेंग ने उस टेक्निक को जान लिया है, तभी ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में कि क्या लुओ फेंग सीनियर लियान लुओ की कार्विंग से ब्लड फ्लो टेक्निक को सीख पाएगा। कमेंट्स करना मत भूलना।